भारत में कोरोना महामारी का प्रभाव बीते कुछ महीने से कम जरूर हुआ है, लेकिन इससे होने वाली मौत की संख्या फिर से बढ़ने लगी है। बीते 24 घंटे में देश में कोरोना के 11,850 नए मामले सामने आए हैं, वहीं 555 नई मौतें दर्ज की गई हैं। इससे अगर आंकड़ों के लिहाज से देखा जाए तो पिछले दो दिन में मृतकों की संख्या में करीब तिरसठ फीसदी का उछाल आया। दरअसल बुधवार से गुरुवार के बीच देश में कुल 340 लोगों की मौत दर्ज की गई थी, जबकि एक दिन पहले यह आंकड़ा करीब 50 फीसदी बढ़कर 501 पर आ गया था। अब पिछले 24 घंटे में कोरोना के मामले शुक्रवार से 10 फीसदी और गुरुवार के आंकड़ों से तिरसठ फीसदी ज्यादा हैं। इसी के साथ देश में कोरोना के कुल केसों की संख्या अब तक तीन करोड़ चौवालीस लाख के पार जा चुकी है। वहीं मृतकों की संख्या की अगर बात करें तो चार लाख तिरसठ हजार से ज्यादा है। हालांकि इस बीच भारत के लिए दो राहत भरी खबरें भी हैं। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या 12,000 के पार रही, यानी कि मौजूदा समय में रिकवरी रेट नए संक्रमितों से ज्यादा बना हुआ है। इसका असर यह है कि देश में एक्टिव केसों की संख्या एक लाख छत्तीस हजार तीन सौ आठ पर आ गई है, जो कि दो सौ चौहत्तर दिन में सबसे कम है। वहीं ओवरऑल रिकवरी रेट अट्ठानवे दशमलव छब्बीस फीसदी पर बना है, जो कि मार्च 2020 के बाद सबसे ज्यादा है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक पिछले एक दिन में कोरोना वैक्सीन की अट्ठावन लाख बयालीस हजार पाँच सौ तीस डोज दी गई। इसी के साथ भारत में अब तक कुल 111 करोड़ 40 लाख से ज्यादा टीके के डोज लगाए जा चुके हैं। भारत में कोरोना टेस्टर्स का आंकड़ा भी लगातार 10 लाख के ऊपर बना हुआ है। बात करेंगे जनपद सहारनपुर की, तो आपको बता दें कि ये पांचवा हफ्ता भी कवर हो चुका है कि सहारनपुर पूरी तरह से कोरोना से मुक्त है। हालांकि इस बीच में डेंगू के केसेस सामने आए हैं, लगातार डेंगू के केसेस भी बढ़ते जा रहे हैं, इसीलिए हम सभी को अभी सावधानी बरतनी है। फिलहाल अगर बात करें कोरोना के आंकड़ों की तो जनपद में कुल संक्रमितों की संख्या बत्तीस हजार नौ सौ तीन पर बनी हुई है और सक्रिय मरीज की संख्या शून्य है, यानी कि पूरी तरह से सहारनपुर अभी भी कोरोना से मुक्त है। हालांकि अभी भी हम सभी को सावधानी बरतनी बेहद जरूरी है। तो Cityweb परिवार अब सभी लोगों से अपील करता है, कोरोना से बचे, अपने परिवार को बचाएं, सार्वजनिक स्थानों पर दो गज की दूरी के पालन के साथ साथ मास्क का प्रयोग जरूर करें।